नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यूपी टेट एग्जाम 2021 के लिए यानी कि शिक्षक पात्रता परीक्षा जो कि 28 नवंबर को आयोजित होने वाला है, उसके लिए बाल विकास एवं शिक्षण विधि का पहला प्रैक्टिस सेट आज हम लोग हल करेंगे। तो इसके पहले जो है पर्यावरण का प्रैक्टिस सेट अपलोड किया गया है, जो लोग नहीं देखे हैं उसे आप देख सकते हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके। आज हम लोग देखेंगे बाल विकास एवं शिक्षण विधि का पहला प्रैक्टिस सेट। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ download कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों यदि आप UPPSC या फिर यूपी ट्रिपल सी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग प्लेटफॉर्म ऐप से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। और subscription लेने के लिए हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको Unacademy learning app play store पे जाके download करना होगा। उसके बाद अपने मोबाइल नंबर से आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे, यानी कि किस एग्जाम की आपको प्रिपरेशन करना है, फिर उसी से रिलेटेड आपको जो है सामने वीडियो देखने को मिलेगा। Unacademy ज्वाइन करने के एडवांटेज आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो आप जो है अपना जो है ऑनलाइन क्लास जो है यहाँ पे ले सकते हैं और अपना जो भी डाउट है आप क्लियर यहाँ पे कर सकते हैं। UPPSC prelims GS paper first के लिए टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है Unacademy पे, ये आप देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया, वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। बैच कोर्सेज जो अवेलेबल हैं, UPPSC मेंस ऑप्शनल का ये आपका फरवरी 2021 से ही शुरू हो गया है, तो आप जो है इसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद है Pragati complete batch for Allahabad high court R O R exam के लिए, इसे आप आठ नवंबर से ही बैच शुरू हो गया है, तो इसे भी आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद है लक्ष्य UPPSC 2022, इसमें आपको एक साल में प्रीलिम्स और मेंस की जो है कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका भी लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और भी जो कोर्सेज अवेलेबल हैं Unacademy पे आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर दिया गया है Unacademy subscription का, तो इसे भी आप जो है देख लीजिए। और ये रेफरल कोड हमारे यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। तो उसके बाद जो है Unacademy का सुपर कॉम्बो subscription ऑफर अभी जो चल रहा है वो आपको जो है मिल जाएगा। और आप टेलीग्राम पे भी Unacademy को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप जो है अभी Unacademy ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी को जो है बेहतर तरीके से करिए और एग्जाम को आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं है कि निम्न में से मानसिक क्रिया नहीं है कौन सा। चार विकल्प आपके सामने दिया गया है, इसमें मानसिक क्रिया कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि चिंतन हो गया, तर्क, कल्पना तथा समस्या समाधान, उपागम आदि कुछ ऐसे मानसिक क्रियाकलाप हैं जिनका प्रयोग प्राणी अपने कौशल तथा गैर शैक्षणिक पहलुओं को पूरा करने के लिए करता है। तो इसमें आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। दूसरा प्रश्न है कि आलपोर्ट ने व्यक्तित्व को किसके रूप में परिभाषित किया है।
तो इन्होंने वातावरण के साथ अनूठे समायोजन के रूप में परिभाषित किया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आलपोर्ट ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में व्यक्तित्व की लगभग 50 परिभाषाओं का विश्लेषण और वर्गीकृत करके व्यक्तित्व को व्यक्ति के अंदर उन मनोशारीरिक गुणों का गत्यात्मक संगठन के रूप में व्यक्त किया जो वातावरण के साथ अनूठा समायोजन स्थापित करते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत में चरण हैं। तो दो क्वेश्चन यहाँ से आपका तैयार हो जाएगा। एक तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसका है, तो अल्बर्ट बंडूरा का है। और क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत में चरण हैं कितने, तो कुल चार चरण हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पहला है प्रत्यक्षीकरण, दूसरा है स्मरण करना, तीसरा अनुकूलन और चौथा है पुनर्बलन। तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसका है, अल्बर्ट बंडूरा का है। चौथा प्रश्न है, तुलनात्मक निर्णय का नियम का सिद्धांत दिया है किसने, तो ये दिया गया है थर्स्टन के द्वारा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सबसे पहले 1927 में एल थर्स्टन ने अभिवृत्ति मापन के लिए तुलनात्मक निर्णय का नियम दिया था। पांचवा प्रश्न है, व्यावसायिक रुचि प्रपत्र का प्रतिपादन किया किसने, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हुआ, स्ट्रांग ने। स्ट्रांग ने व्यावसायिक रुचि प्रपत्र का प्रतिपादन किया था। और छठवां प्रश्न है, अभिप्रेरणा की मूल प्रवृत्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था किसने, तो मैकडूगल ने। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत का प्रतिपादन वर्ष 1908 में मैकडूगल ने किया था और इन्होंने कुल 14 मूल प्रवृत्तियाँ बताई हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्रेल लिपि के संबंध में सही कथन है कौन सा, तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी। लुइस ब्रेल ने छह उभरे हुए बिंदुओं के सहारे वर्णमाला और अन्य सामग्री लिखी जिसे ब्रेल लिपि के नाम से जाना जाता है। यह अंधे यानी कि दृष्टिबाधित छात्रों के लिए उपयुक्त विधि है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। आठवां प्रश्न है, सृजनात्मकता का तत्व नहीं है कौन सा, तो बी ऑप्शन सही होगा यहाँ पे एकता। सृजनात्मकता के द्वारा उपलब्ध संसाधनों से किसी नए विचार को जन्म दिया जाता है और सृजनात्मकता के प्रमुख तत्व जो हैं उनमें मौलिकता है, धारा प्रवाहिता है, लचीलापन है, विस्तारण है, उत्सुकता है, स्वतंत्रता है, एकता नहीं है इसमें। नौवां प्रश्न देखते हैं कि एक बालक के अंदर वैज्ञानिक दृष्टिकोण की क्षमता है, थॉर्नडाइक के बुद्धि विभाजन के आधार पर उस बालक की कौन सी बुद्धि इस क्षमता के लिए आधार है, तो वह अमूर्त बुद्धि। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। थॉर्नडाइक के बुद्धि द्वारा किए गए कार्य संपादन के आधार पर बुद्धि को हम तीन भागों में विभाजित करते हैं। पहला है अमूर्त बुद्धि, दूसरा सामाजिक बुद्धि और तीसरा होता है मूर्त बुद्धि जिसे यांत्रिक बुद्धि भी कहते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा।
दसवां प्रश्न है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत एक दस वर्षीय बालक किस अवस्था के अधीन आएगा? तो वो आएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के अधीन। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया जाता है। पहला है संवेदी गामक अवस्था, जो कि जीरो से लेकर के दो वर्ष तक। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जिसे दो वर्ष से सात वर्ष तक माना जाता है। और तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो कि सात से ग्यारह वर्ष तक होता है। और चौथा है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक माना जाता है। तो यहाँ पे दस वर्ष सी बालक का पूछा गया है, तो हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो कि यहाँ पे ये सात से ग्यारह वर्ष के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न है, ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत दृश्य स्मृति का विकास किस अवस्था में होता है? तो वह होता है प्रतिबिंबात्मक अवस्था। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ब्रूनर के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार प्रतिबिंबात्मक अवस्था में बालकों में दृश्य स्मृति यानी कि विजुअल मेमोरी विकसित होती है। अगला क्वेश्चन है, पियाजे ने नैतिक विकास को कितने स्तरों में विभक्त किया है? तो तीन स्तरों में इन्होंने विभक्त किया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला है नैतिक यथार्थता, दूसरा नैतिक समानता और तीसरा है नैतिक सापेक्षता में। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अब आपका, यहाँ पे किसने कहा है कि संवेगात्मक बुद्धि को बुद्धि के रूप में नहीं स्वीकार किया जा सकता है? तो ये कहा गया है आइसिंग के द्वारा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन अब देखते हैं कि डेसिबल है, तो ये आप सबको पता होगा, डेसिबल ये सुनने की क्षमता डेसिबल में ही मापा जाता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सकारात्मक पुनर्बलन है, तो यहाँ पे ई ऑप्शन सही होगा, पुरस्कार। पुरस्कार भी हो सकता है, प्रशंसा भी होगा या शाबाशी, ये सभी जो है सकारात्मक पुनर्बलन के अंतर्गत आएंगे। अगला प्रश्न है, शिक्षा के तीन बुद्धि हैं, सॉरी शिक्षा के तीन बिंदु हैं, अध्यापक, बालक और विषय। शिक्षण इन तीनों में स्थापित किया जाने वाला संबंध है। उपर्युक्त कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो यह है रायबर्न का। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, शिक्षक का परम मित्र है, तो यहाँ पे बी विकल्प सही होगा, श्यामपट। श्यामपट यानी कि ब्लैक बोर्ड को विद्यालय में शिक्षक का परम मित्र कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि श्रव्य दृश्य सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी में, यानी कि अधिगम को सरल बनाने के लिए भी, अधिगम को रोचक बनाने के लिए, अधिगम को सार्थक बनाने के लिए श्रव्य दृश्य सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है। अगला जो प्रश्न है, सीखने की गति निर्भर करती है, तो ये निर्भर करती है यहाँ पे डी ऑप्शन से उपयुक्त सभी पर, यानी कि रुचि पर भी, प्रेरणा पर भी और तत्परता पर भी। अगला प्रश्न है आपका, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कब लागू हुआ? तो ये लागू हुआ था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की घोषणा उन्नीस सौ छियासी में ही की गई थी और उन्नीस सौ छियासी की प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इसकी जो है घोषणा की गई थी, लेकिन ये लागू कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सतासी में। लागू पूछा गया कब हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत में प्राथमिक शिक्षा के जनक हैं, तो इसके जनक हैं जेम्स थॉमसन। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है, इसका मूल कारण है सामाजिक क्रियाओं का अंतःकरण। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और तेईस नंबर प्रश्न है कि विकास सिर से पैर की ओर आगे बढ़ता है, विकास का यह सिद्धांत है किसका? तो यह सिद्धांत है सिरह पदाभिमुख सिद्धांत। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। विकास का सिरह पदाभिमुख सिद्धांत दिशा सिद्धांत कहता है कि बालकों का विकास सिर से पैर की तरफ होता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, बच्चों को नन्हे वैज्ञानिक की संज्ञा किस मनोवैज्ञानिक ने दी है? तो ये दिया गया है जीन पियाजे के द्वारा। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पियाजे के विचार से बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। और पच्चीसवां प्रश्न है, एक शिक्षक किसी समस्या के समाधान हेतु विद्यार्थियों को सामूहिक चर्चा का अवसर प्रदान करता है, उस स्थिति में अधिगम वक्र के संबद्ध सत्य कथन होगा कौन सा? तो इसमें होगा कि अधिगम वक्र बेहतर होने लगेगा। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। जब विद्यार्थी समूह परिचर्चा करते हैं या उनको समूह परिचर्चा का अवसर दिया जाता है तब उनके सीखने का वक्र बेहतर होता है। अगला जो प्रश्न है, व्यक्तिगत भिन्नता का कारण है, तो इसका कारण है आनुवांशिकता तथा वातावरण की अंतःक्रिया के कारण। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भिन्न होता है और इस भिन्नता का मुख्य कारण है आनुवांशिकता तथा वातावरण की अंतःक्रिया। सत्ताईसवां प्रश्न है, प्रतिभाशाली बालक की विशेषता है, तो यहाँ पे जो सही होगा डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी। जिन बालकों की बुद्धि सामान्य बालकों से अधिक होती है उन्हें हम प्रतिभाशाली या प्रभावशाली बालक कहते हैं। इनकी कुछ प्रमुख विशेषताएं जो है, जैसे उनका आईक्यू लेवल हाई होता है, यानी कि उच्च बुद्धिलब्धि होती है, उच्च आत्म क्षमता होता है और कुशल समस्या समाधान करता होते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न है, मध्य बाल्यावस्था में भाषा होती है, तो भाषा अहम केंद्रित होती है, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। मध्य बाल्यावस्था में बालक भाषा के स्तर पर सामाजिकृत के बजाय अहम केंद्रित अधिक होता है। और उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि शैशवावस्था होती है तो यह जन्म से लेकर के दो वर्ष तक वह शैशवावस्था कहलाती है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अंतिम जो प्रश्न है, विकास का क्रम होता है तो यह सामान्य से विशिष्ट की ओर, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। विकास ये जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जो प्रायः सामान्य से विशिष्ट तथा सरल से जटिल की ओर बढ़ता है। तो ऑप्शन में जो है सरल से जटिल रहता तभी सही हो जाता या सामान्य से विशिष्ट, तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र का जो है पहला प्रैक्टिस सेट। इसके पहले पर्यावरण के चार प्रैक्टिस सेट अपलोड हो चुके हैं, तो जो लोग नहीं देखे हैं आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।